अब तुम्हार पार सिर्फ दो ही चोईस है मेजराजी, be your friend और remain our enemy and suffer मैं टहरने वालों में से नहीं हूँ मेरी मन्जल कहीं और है क्योंकि मैं इस देश का एक सिपाही हूँ और हमेशा सिपाही बन करूँगा एक कहा तुने क्या कैटरीना और विकी भी हो सकते हैं कैमियो में क्या जौनी लीवर एक बार फिर से होंगे फिल्म का हिस्सा क्या सुनी थी देने वाली है फिल्म में अपनी आवाज हलो दोस्तो मेरा नाम है रोहित नारवारा और आपका स्वागत है बॉली ग्रेट स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में बॉबी देवल को उनके फैंस काफी समय से फिर से देखना चाहते हैं बड़े पड़े पर और ये डिमांड उनके फैंस काफी समय से कर रहे हैं तो अपने फैंस की ये डिमांड को सुन लिया आखिरकार बॉबी ने जी हां तो बॉबी देवल लॉट रहे हैं बड़े परदे पर अपनी फिल्म सोलजर के सीक्वल के साथ जैसा कि हम पिछले कुछ सालों से देख ही रहे हैं कि रेट्रो फिल्म के रीमेक का चलन काफी जोरो पर है बॉलिवुड में वैसा ही कुछ होने वाला है बॉबी देवल की सोलजर के साथ भी तो खबरे ऐसी आ रही है कि शोलजर 2 की स्क्रिप्टिंग पर मेकर्स काफी तेजी से काम कर रहे हैं वहीं फिल्म की स्क्रिप्ट वी जल्द ही फाइनल हो जाएगी फिल्म की कास्ट के फाइनलाईजेशन के बारे में अभी कोई कन्फरमेशन सामने नहीं आई है लेकिन कास्ट के फाइनल होते ही मेकर्स साजा करेंगे फैंस को शोलजर 2 की अनाउस्मेंट के बाद से ही फिल्म के बारे में नई नई खबरे सामने आ रही हैं जी हाँ जानी अब एक बार फिर से आ रही है सामने फिल्म की release date से एक काफी interesting news जैसा कि हम आपको पहले बता चुके हैं कि फिल्म में हो सकता है विकी कोशल का cameo इस बात की पुष्टी अभी तक makers की तरफ से नहीं की गई है और अब एक और नई खबर है इस cameo से related आ रही है सामने जो ये है कि विकी के साथ केटरीना भी दिख सकती है cameo में बॉलिवुड में हाल ही में ये trend चल रहा है कि जहां real life couples को real life couple भी बनाया जा रहा है अभी कुछ समय पहले ही रंडवीर सिंग की फिल्म 83 में हमने देखा दिपिका और रंडवीर को एक on screen couple के तौर पर और अब बारी है विकी कोशल और केटरीना कैफ की वहीं फिल्म विदाता के original version में जौनी लीवर ने हमें काफी हसाया और अगर हम जौनी लीवर की बात करें तो वो एक ऐसे actor है जिनकी on screen presence दर्शकों को पेट पकड़ने पर मजबूर कर देती है और अपना ये talent एक बार फिर से साजा करने आ रहे है जौनी लीवर शौलजर के sequel में होने वाला है इनका भी एहम रोल फिल्म के makers की माने तो फिल्म में जौनी के होने से होगी फिल्म में एक काफी अच्छा humorous touch जो कि फिल्म को successful बनाने में करेगा एक काफी बड़ा रोल प्ले फिल्म सौलजर का music तो लोगों को काफी पसंद आया ही था इसलिए makers ने इस बार फिर से audience को फिल्म के गानों से दिवाना बनाने के लिए कर ली है पूरी तैयारी जी हाँ यानि कि अपनी सुरीली आवाज से फैंस के कानों में शेहत घोलने वाली है सुनीदी चोहान एक समय था जब हमें सुनीदी की आवाज हर दूसरी फिल्म में सुनने को मिलती थी लेकिन समय के साथ साथ इंडस्ट्री में सुनीदी की presence फेड होती जा रही है तो इसमें वापस से रंग भरने के लिए सुनीदी करने वाली है एक तगड़ा कमबैक शोलजर 2 के साथ तो क्या आपको लगता है कि डीप वील की तरह विकी कैट भी लुभा पाएंगे ओडियंस का दिल हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मैं फिर मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देखते रहिए बॉलेगराट स्टूडियोज को धन्यवाद